तो इससे ये बात तो साफ हो गई ना कि ज्योति मौर्य कहीं ना कहीं आलोक कुमार मौर्य को अपने रास्ते से हटाने के लिए, उनकी जान तक लेने के लिए तैयार हो गई थी। तो देखिए, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करना हो सकता है एक बार के लिए कि गलत ना हो, लेकिन जान लेने की साजिश रचना ये कहीं ना कहीं साफ तौर पर गलत है और इससे आप भी इनकार नहीं कर सकते। ये जो चीजें हैं वो क्यों पहले नहीं बताई गई, और सबसे बड़ी बात ज्योति मौर्य क्या झूठ बोल रही है, ये कहीं ना कहीं उनके पिता के बयान से भी साफ हो रहा है, जिसमें उनके पिता कहीं ना कहीं अपने शब्दों को बदलते हुए नजर आए, उनके जो बयान है, जो उनकी जुबान है, वो लड़खड़ाती हुई दिखाई।
Next9news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबरारुल हक रहमानी। आज ज्योति मौर्य और आलोक कुमार मौर्य के बीच चल रहे उस तकरार पर चर्चा करेंगे और साथ ही उन तमाम जो है इश्यूज को लेकर के बात करने की कोशिश करेंगे जिस पर इस समय सोशल मीडिया समेत तमाम लोग चर्चा कर रहे हैं कि वाकई क्या आलोक कुमार मौर्य के द्वारा जो तमाम आरोप लगाए गए हैं उसमें सच्चाई है या फिर वो जानबूझकर जो है ज्योति मौर्य को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। और साथ ही कोर्ट का इसमें क्या रुख हो सकता है, कोर्ट में जो सुनवाई चल रही है इसमें क्या आलोक कुमार मौर्य उस तरीके से सबूत जो है पेश कर सकते हैं जिसके आधार पर ज्योति मौर्य को जेल हो सकती है, या फिर इसमें ये जो दाव है उल्टा आलोक कुमार मौर्य पर ही भारी पड़ सकता है। मेरे साथ बात करने के लिए प्रज्ञा मौजूद है, इनसे समझते हैं कि इस पूरे मामले पर इनकी क्या राय है, फिर उसके बाद सवाल लेंगे। पहले इनसे समझ लेते हैं कि ज्योति मौर्य और आलोक कुमार मौर्य के बीच जो चल रहा है विवाद, इस पर आपकी अपनी निजी राय।
देखिए, यहाँ पर अगर मैं बात करूं जिस तरीके से आलोक मौर्य को लेकर के ज्योति मौर्य कहीं ना कहीं झूठ बोलती हुई नजर आ रही। झूठ इसलिए मैं कहूंगी क्योंकि आप पहले से एक संवैधानिक पद पे थी, अगर वाकई में आपके साथ दहेज उत्पीड़न हो रहा था तो आलोक कुमार मौर्य के बोलने का इंतजार क्यों किया? आप चाहती तो पीसीएस अधिकारी बनते, आप सबसे पहले अपने पति को जेल भिजवा सकती थी, लेकिन आलोक कुमार मौर्य को फंसाने के लिए जिस तरीके से उन्होंने इस पूरे मामले को कहीं ना कहीं पलटने का काम किया, जब आलोक कुमार मौर्य ने तमाम सबूत पेश कर दिए, जब सोशल मीडिया पर ज्योति मौर्य को जमकर फटकार लगाया जाने लगा, जब उन्हें लताड़ा जाने लगा, जब सीधे और साफ तौर पर कहीं ना कहीं उन पर सवाल उठने शुरू हो गए, तो उन्होंने खुद को बचाने के लिए कहीं ना कहीं सिंपैथी कार्ड खेलने के लिए सीधे सीधे दहेज उत्पीड़न का आरोप लगा दिया, जिसे लेकर के ज्योति मौर्य के पास कोई सबूत भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक शादी का कार्ड है। तो आपको बता दूं कि शादी के कार्ड जो है वो दस-दस रुपए में ऐसे सौ मिल जाते हैं, और क्या सबूत है उनके पास कि वो असली कार्ड है? हो सकता है कि वो कार्ड उन्होंने बाद में बनवाया हो, और जाहिर सी बात है कि भाई आप पीसीएस अधिकारी हैं, आपका एक अच्छा खासा दबदबा है, तो आपके लिए एक नकली कार्ड बनवाना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये बात आलोक मौर्य खुद कहते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा आखिरकार अगर वाकई में आपके साथ झूठ बोल करके शादी की गई थी, एक भी अगर आपने एफआईआर कराई है, कोई कंप्लेन कराई है, आप वो दिखाइए, और आपके लिए तो ये चीजें, ये सबूत इकट्ठे करना बहुत ज्यादा आसान है।
एफआईआर की बात आपने की, एफआईआर जो है प्रयागराज के धूमनगंज थाने में करवाई गई है और अब तो दूसरी जो एफआईआर भी हुई है, जो शुभ्रा मौर्य का नाम आ रहा है, जो जेठानी है उसको, उसने भी एफआईआर करवाई, तो ये तो सच्चाई है कि एफआईआर करवाई गई।
हम्म, कब करवाई? लेकिन एफआईआर करवाई गई है तब जब आलोक मौर्य मीडिया के सामने तमाम सबूतों को रख चुके हैं। यहां मैं बात कर रही हूं पहले, देखिए दोनों के दोनों शादी में बीते तेरह साल से थे, दोनों की दो बच्चियां हैं, लेकिन आखिरकार ये जो चीजें हैं वो क्यों पहले नहीं बताई गई? और सबसे बड़ी बात, ज्योति मौर्य क्या झूठ बोल रही है, ये कहीं ना कहीं उनके पिता के बयान से भी साफ हो रहा है, जिसमें उनके पिता कहीं ना कहीं अपने शब्दों को बदलते हुए नजर आए, उनके जो बयान है, जो उनकी जुबान है वो लड़खड़ाती हुई दिखाई दी, तो साफ तौर पर लग रहा है।
झूठ झूठ बोलने की जहाँ तक बात आपने की, झूठ बोलने को लेकर ज्योति मौर्य लगातार ये कह रही है कि जो आलोक कुमार मौर्य ने शादी से पहले तमाम बातें बतलाई थी कि वो एक अफसर है, एक बड़ा जो पदाधिकारी है, और उसी जो लालच में आकर ज्योति मौर्य के परिवार ने उसके साथ ब्याह का फैसला लिया।
तो यार तो देखिए ये बात तो आपने खुद ही साफ कर दी कि ज्योति मौर्य जो है वो लालची है, क्योंकि आपने आपने खुद आपने एक मिनट आपने खुद कहा, नहीं नहीं मैं तो आप ही के शब्दों को दोहरा रही आपने खुद कहा कि जो नहीं जी लेकिन आप नहीं, लेकिन आपने खुद कहा कि ज्योति मौर्य ने आलोक मौर्य से इसलिए शादी की क्योंकि उन्होंने अपने आप को एक बड़े अधिकारी के रूप में दिखाया।
लालची की बात एक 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 सुनिए, पहले इस बात को मैं क्लियर कर दूं कि एक किसी भी किसी भी घर की बेटी को एक अच्छे घर में ब्याहने की कोशिश की जाती है, मैंने इस नज़रिए
तो इससे सबसे बड़ी बात यह साफ हो गई कि ज्योति मौर्य ने कहीं ना कहीं लालच में शादी की। दूसरी चीज, चलिए एक बार को मान भी लेते हैं कि लालच में शादी नहीं भी की, तो तो, तो फिर तेरह साल बाद आखिरकार एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर आखिरकार क्या जरूरत? चलिए हो भी जाते हैं और कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को मैं गलत नहीं ठहराऊंगी। सवाल यह है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर अगर हुआ, आप चाहती हैं आप सीधे सीधे तलाक लेती, अलग हो जाती, और उसके बाद आप होम कमांडेंट के मनीष दुबे के साथ आपको शादी करनी है, आप शादी करिए, लिव इन में रहना है, जो आपको करना है आप करिए। लेकिन आलोक कुमार मौर्य को रास्ते से हटाने की जो बात हो रही है, जो उनकी जान लेने की साजिश की बात हो रही है, और ये मैं नहीं कह रही हूं, ये बात वो वायरल वीडियो कह रही है, वो वायरल ऑडियो कह रही है, वो तमाम चैट्स कह रही हैं जो आलोक मौर्य ने मीडिया के सामने लेकी है। तो इससे ये बात तो साफ हो गई ना कि ज्योति मौर्य कहीं ना कहीं आलोक कुमार मौर्य को अपने रास्ते से हटाने के लिए, उनकी जान तक लेने के लिए तैयार हो गई थी। तो देखिए एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करना हो सकता है एक बार के लिए कि गलत ना हो, लेकिन जान लेने की साजिश रचना ये कहीं ना कहीं साफ तौर पर गलत है और इससे आप भी इनकार नहीं कर सकते।
सवाल ये है ना कि एक नैरेटिव जो है सेट किया जा रहा है, लोग लगातार इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि शादी के बाद आलोक कुमार मौर्य ने उसे पढ़ाया और फिर तब जाकर के वो SDM बन गई। क्या आलोक कुमार मौर्य ही एग्जामिनेशन हॉल में गए थे लिखने के लिए? ये एक जिम्मेदारी की बात है। अगर आप जो है शादी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि सारा खर्च आपके जिम्मे होता है, तो ऐसे में इस बात को इस तरीके से जो है पूरी तरीके से सजा करके पेश करना और कटघरे में ज्योति मौर्य के व्यक्तित्व को ला करके डाल देना, इसको कितना आप सही मान रही है? क्या ज्योति मौर्य की अपनी मेहनत नहीं थी? और जहां तक बात तेरह साल के बाद इस मामले के उठने की बात है, तो ये तो आलोक कुमार मौर्य पर भी लागू होती है कि उसने पहले ये सारी बातें क्यों नहीं की, और अब शुभ्रा मौर्य जब एफआईआर करवा रही है तो क्या एक ही परिवार से दो लोग जो है इस तरीके की बात जब कह रहे हैं तो इसमें कोई ना कोई सच्चाई तो होगी। परिवार हो सकता है कि दहेज वाले मामले को लेकर जो तमाम बातें कही गई है उस एफआईआर में लिखी गई है उसमें सच्चाई हो।
देखिए, बिल्कुल सच्चाई नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर शुभ्रा मौर्य का जो बयान है, ऐसा लग रहा है कि सिर्फ नाम बदल दिया गया है, अल्फाज वही है। पूरी की पूरी बात, पूरी की पूरी थ्योरी जो है इस तरीके से रटी रटाई यहाँ पर शुभ्रा मौर्य बताती हुई नजर आ रही है। सवाल मेरा फिर से वही रहेगा कि शुभ्रा मौर्य ने आखिरकार इतना क्यों इंतजार किया, या फिर शुभ्रा मौर्य को लगा कि भाई ज्योति मौर्य तो जो है वो रातों रात फेमस हो गई है और मैं भी तो उस घर की बहू हूँ, लेकिन मुझे तो कोई नहीं जानता, तो चलिए मैं भी एक पकी पकाई खिचड़ी में एक तड़का लगा देती हूँ।
फे, फेमस के फेमस फेमस की जहाँ तक बात है तो आलोक कुमार मौर्य ही हुए, क्योंकि SDM अगर कोई बन रहा है तो जाहिर सी बात है कि वो फेमस हो ही जाता है, तो इसमें तो फेम एक तरीके से आलोक कुमार मौर्य को ही मिल रहा है।
हम्म। हम्म, लेकिन, लेकिन मैं यहाँ पर शुभ्रा मौर्य की बात कर रही हूँ। आप ये देखिए कि पूरा का पूरा बयान उन्होंने जिस तरीके से कहीं ना कहीं चिपका डाला है अपनी एफआईआर में। अरे अगर आप झूठ भी बोल रहे हैं तो कुछ तो अलग बोलिए, लेकिन साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि शुभ्रा मौर्य कहीं ना कहीं बहती गंगा में हाथ धोने का काम कर रही है। और अगर वाकई में सच्चाई है, मैं फिर से वही दोहराऊंगी कि अगर आपके साथ दहेज उत्पीड़न हुआ है, झूठ बोल करके आपसे शादी की गई है, सबूत लेकर आइए। जिस तरीके से आलोक मौर्य लगातार अपनी बातों को सच साबित करने के लिए सबूत पेश कर रहे हैं, मुझे लगता है कि अगर ज्योति मौर्य हो या शुभ्रा मौर्य हो या मनीष दुबे ही क्यों ना हो, अगर वो सच बोल रहे हैं तो सबूत लेकर आइए, क्योंकि यहाँ पर ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये लोगों की राय नहीं है। कोर्ट में भी जब ये मामला जाएगा तो कहीं ना कहीं जज साहब भी उनसे सबूत मांगेंगे। और इस वक्त सीधे और साफ तौर पर इस पूरी कहानी में जितने भी किरदार हैं, सबूत सिर्फ और सिर्फ आलोक कुमार मौर्य के पास है। तो आप भी इस चीज को बेहतर ढंग से जानते हैं कि जिसके पास सबूत होंगे कहीं ना कहीं उसके पक्ष में फैसला आएगा।
बिल्कुल, जो ये मामला इस ढंग से लगातार जो है इस पर चर्चा की जा रही है और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि अब इसमें कई और जो है एंगल जुड़ते चले जाएंगे, क्योंकि शुभ्रा मौर्य की इस एफआईआर के बाद और कई नाम जो इसमें जुड़ गए हैं और शुभ्रा मौर्य ने अपने एफआईआर में जो है आलोक कुमार मौर्य को भी इंक्लूड किया है। तो प्रज्ञा से बातचीत कर कहीं ना कहीं इस मुद्दे को बेहतर ढंग से समझाने की कोशिश हम कर रहे थे। अब देखते हैं कि कोर्ट में जो अगली सुनवाई होने वाली है इसमें क्या नया रुख जो है देखने को मिलता है कोर्ट का, और अब जो ज्योति मौर्य को मौका मिलेगा सबूत पेश करने का, वो उसके पास सबूत के रूप में क्या सारी चीज़ें मौजूद है और कोर्ट जो है इन सबूतों को कितना ज़्यादा जो है अहमियत देता है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। जुड़े रहिए देश और दुनिया की बड़ी खबरों के लिए next9news के साथ।